सर्दियों में बेसन को इस तरह से अपने चेहरे पर लगा लीजिए। चेहरे पर जितना भी कालापन है, झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, ड्राइनेस है, वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी और आपको मिलेगा चमकता हुआ चांद जैसा गोरा और निखरा हुआ चेहरा। इस पैक का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ये पैक ऑल स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं, चाहे आपकी स्किन ऑयली हो, ड्राई हो, नॉर्मल हो या फिर कॉम्बिनेशन। ये बिल्कुल नेचुरल चीज़ों से बनाया गया फेस पैक है। ये आपको 100% रिजल्ट देने वाला है। यो जो व्यूवर्स ये कहते हैं कि दी सर्दियों में धूप में बैठने के कारण हमारी स्किन का कलर डार्क हो गया है, हम अपना रंग साफ करना चाहते हैं, तो हम अपने face par kya lagaye, चेहरे पर बहुत दाग धब्बे हैं, तो ये फेस पैक आपके लिए अमेजिंग है। मैं आपको एक ऐसा ही फेस पैक आज बताने वाली हूँ जो बहुत ही कम चीज़ों से बनने वाला है और ये आपके फेस से पिंपल्स और रिंकल्स को एकदम से गायब कर देगा। और अगर आप अपना रंग गोरा करना चाहते हो, रंग को साफ़ करना चाहते हो, तो इस पैक को ज़रूर लगाइए। आपको ये पैक मैं खुद अपने face पर लगा के दिखाने वाली हूँ। मैं ये खुद अपने face पर लगाती भी हूँ। मेरा ये खुद का आजमाया हुआ फेस पैक है। इसके बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट आपको मिलेंगे फ्रेंड्स। आप इसे बनाकर 10 दिन तक फ्रिज में store कर कर भी रख सकते हैं और जब आपका दिल चाहे तो इस पैक को निकाल कर अपने face पर अप्लाई कीजिए। तो हम देख लेते हैं कि आपको इस पैक को किस तरह से बनाना है और कैसे अपने face पर इसे यूज़ करना है और कितने टाइम के बाद इसे वॉश करना है और वीक में कितनी बार यूज़ करना है। अगर आपको video थोड़ी सी भी यूज़फुल और हेल्पफुल लगे तो नीचे लाइक का बटन है, उसे ज़रूर प्रेस कीजिए। आपके एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन मिलती है। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं कि इस पैक को आपको कैसे बनाना है। आपको लेने हैं दो चम्मच बेसन, यानी कि आपको टू टेबलस्पून ग्राम फ्लोर इसमें ऐड करना है। हम इसे विंटर सीज़न में यूज़ कर रहे हैं तो इसके लिए आपको लेनी है टू से थ्री ड्रॉप्स ग्रेसलिन की। फ्रेंड्स आपको बिल्कुल थोड़ी मात्रा में ग्रेसलिन लेनी है, दो से तीन बूंदें, इससे ज़्यादा नहीं लेनी है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है वन टेबल स्पून के करीब हनी। आपको हनी इसमें इसलिए ऐड करना है ताकि ये हनी हमारी स्किन के मॉइस्चर को लो करता है और हमारी स्किन पर नमी को बनाए रखता है। हनी हमारी स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। आपको एक चम्मच इसमें हनी ऐड कर देना है। आपका ये पैक बन के जो रेडी होगा, इसको लगाने के बाद आपको ऐसा फील होगा कि आपने कोई बहुत ही महंगा फेशियल या फिर ट्रीटमेंट करवाया है अपने face पर।
नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी। हल्दी एंटी पिंपल, एंटी बैक्टीरियल होती है और रंग साफ करने में ये बहुत ही हेल्प करती है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है हाफ लेमन का जूस। ये आपके कालेपन को, धूल मिट्टी, गंदगी को एकदम से गायब कर देगा और इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जिसके खट्टेपन से हमारे रंग निखरने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलती है। अब आपको इस पैक को बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा दूध इसमें डालकर इसका स्मूथ पेस्ट बना लेना है। फ्रेंड्स, आप दूध कोई भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास कच्चा milk है या फिर उबला हुआ दूध है, आप रो milk या फिर बॉइल्ड milk यूज़ कर सकते हो। और इस तरह आपको इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है। फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, फर्स्ट टाइम मेरी video देख रहे हैं, तो और भी अच्छी अच्छी video देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप जो एक बार चेक कर लें क्या आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। आपके सब्सक्राइब का बटन रेड है या फिर ग्रे, अगर रेड है तो उसे क्लिक करके ग्रे में कन्वर्ट कर दीजिए और पास वाले बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। पास वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मैं जो भी video अपलोड करूं वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। अब हमारा फेस पैक बनके हो चुका है रेडी। हमने इसमें ग्रेसलिन और हनी इसलिए ऐड किया है क्योंकि हम इसे विंटर सीज़न में यूज़ कर रहे हैं। अगर आप इसे समर सीज़न में यूज़ कर रहे हैं तो आप ग्रेसलिन को स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इसे लगाना कैसे है अपने फेस पर, आप वो भी देख लीजिए। आपको पहले अपने फेस को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है और उसके बाद इस पैक की मोटी लेयर अपने फेस पर अप्लाई कर लीजिए। सर्दी के कारण आपके चेहरे का रंग काला पड़ गया है या फिर स्किन फटने लगी है तो आप इस पैक को ज़रूर अपने फेस पर लगाएं। ये पैक सर्दियों में किसी ब्लेसिंग से कम नहीं है आपके लिए। फ्रेंड्स, आपको इसकी मोटी लेयर अपने पूरे फेस पर और साथ ही साथ नेक पर अच्छी तरह से अप्लाई कर लेनी है ताकि जो आपके फेस और नेक का कलर सेम रहे, दोनों में बिल्कुल भी अंतर ना हो। ऐसा ना हो कि आप इसे फेस पर ही अप्लाई करें और आपकी नेक का कलर आपको डार्क दिखाई दे, इसलिए आपको फेस के साथ साथ इसे अपनी नेक पर भी अप्लाई करना है। अगर आप इस पैक को डेली सेवन डेज़ तक अपने फेस पर अप्लाई करते हो, चाहे आपकी स्किन पर पुराने से पुराने दाग धब्बे हों, झाइयाँ हों, आपकी स्किन का रंग काला पड़ चुका है, वो एकदम से गायब हो जाएगा फ्रेंड्स, और आपको मिलेगा एकदम गोरा, बेदाग और निखरा हुआ चेहरा। अब आपको इस पैक को 10 मिनट के लिए ऐसे ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। 10 मिनट के बाद आपको लेना है एक टमाटर और उसे ऐसे हाफ कट कर लीजिए।
आपको हाफ टमाटर से अपने फेस पर इस तरह से मसाज करनी है। आपका ये पैक बिल्कुल गीला होकर निकलने लगेगा फ्रेंड्स। आपको इसी तरह से हाफ टमाटर लेना है और इस तरह से जब आपका पैक ड्राई हो जाए तो आपको ऐसे धीरे-धीरे अपने फेस पर मसाज करनी है। जो टोमेटो जूस होता है ये हमारी स्किन के लिए अमेजिंग होता है। आपकी स्किन पर चाहे सालों से जमी हुई मैल हो, झाइयों के निशान हो, दाग धब्बों के निशान हो, टमाटर जूस उसको रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा कारगर है। ये आपकी स्किन के अंदर जाकर डीपली से आपकी स्किन के पोर्स को क्लीन करेगा। आपके चेहरे पर जितनी भी धूल मिट्टी है, गंदगी है, उसे एकदम से रिमूव कर देगा। टमाटर और बेसन का कॉम्बिनेशन अमेजिंग है, जो दोनों मिलके आपके चेहरे को एक ऐसा ग्लो देंगे कि आपकी तरफ जो भी देखेगा वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि आपने अपने फेस पर क्या लगाया है। इसको लगाने के बाद आपको कोई भी क्रीम या मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। आपका फेस बिना मेकअप के ही इतना ग्लो करेगा। आपको मैं लाइव रिजल्ट दिखाने वाली हूँ कि आप देखेंगे कि इसको रिमूव करने के बाद मेरा फेस कितना ग्लो करा है। आपको तकरीबन 10 मिनट के लिए इस तरह से अपने फेस की मसाज करनी है जब तक कि आपका पूरा टमाटर का जूस फिनिश ना हो जाए। उसके बाद आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है। बट मैं यहाँ पर आपको अपना फेस क्लीन करके दिखा रही हूँ क्योंकि मुझे आपको लाइव रिजल्ट दिखाना है, इसलिए मैं face wash नहीं करूँगी, जस्ट क्लीन करके आपको दिखा रही हूँ। आप देखिए लाइव कि मेरे फेस पर कितना ग्लो आया है। बट आपको इसी तरह से ये पैक बनाना है और इसी तरह से अपने फेस पर अप्लाई करना है जिस तरह से मैंने आपको बताया है। कैसा लगा आज का video, था ना इंटरेस्टिंग? अगर इस तरह के यूज़फुल video आप और देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और video अगर अच्छा लगा हो तो video को लाइक ज़रूर कीजिए। नीचे लाइक का बटन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए और इस video को अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना। आप अपने फ्रेंड के साथ इसे फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हैं।